हलो गाईज चलिए देखते हैं नेक्स्ट जब भी आपके पार्टनर के साथ आपकी बात या मुलाकात होगी तो क्या होने वाला है नेक्स्ट जब भी आपसे बात या मुलाकात होगी तो क्या होने वाला है princess of pentacles निकल कर आया है okay देखिए the lovers के energy है तो next जब भी आपसे बात यहां मुलाकात होगी यहां पर आप लोगों की permanent reunion हो जाएगी is of wands एक fresh start होगी आप लोगों की connection में जो भी यहां पर distance है जो भी यहां पर separation है वो सब कुछ खतम हो जाएगी और temperance के energy है यहां पर देखिए आप लोगों की relationship में balance आएगी यह जो separation है यह खतम हो जाएगी आप लोग यहां पर permanent reunion होगी आपके partner आपके कोई divine आप लोगों में कोई divine connection यहां पर लग रही है यहां पर आप लोगों एक दूस्रे के higher level of soulmates हो सकते हो कोई ना कोई spiritual connection आप दोनों की है आप दोनों ही एक दूसरे को heal करते हो बहुत ज़रा loving energy आप लग रही है और next जब आप से बात होगी या मुलाकात होगी तब बहुत कुछ change हो जाएगी आप लोगों के life में आपके partner में भी आपको बहुत से changes दिखेंगे वो directly आकर आपको कोई love offer दे सकते है directly आपको marriage के लिए पूस सकते है क्योंकि देखें यापर marriage वाली energy है divine खुद यापर दो लोगों की marriage करवा रहे है divine खुद यापर दो लोगों की reunion करवा रहे है तो यापर marriage आपकी destiny में हो सकते है next जब भी आपसे बात या मुलाकात होगी आपको marriage commitment मिल सकती है आपके साथ fresh beginning करेंगे ये तो आपको proposal दे सकते है permanently कोई commitment आपको दे सकते है और इस situation में balance वो लिकर आएंगे अगर long distance relationship है तो यहाँ पर आगे चलकर आपके partner travel करके आपसे मिल ले आ सकते है